साइंस का सेकेंड सिटिंग का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर आउट हो चुका है, देख सकते हैं सेट एच का दोस्तों। विश्वास नहीं है तो देखिए ओरिजिनल है ना, देखिए 2024 लिखा हुआ है, ओरिजिनल है, यही आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। फटाफट आपको पूरा रट के जाना है। देखिए हम टाइपिंग कर लिए हैं सभी प्रश्नों को, क्योंकि डायरेक्ट ओरिजिनल डालने में थोड़ा रिस्क था, इसलिए सभी प्रश्न को हम टाइपिंग कर लिए हैं। फटाफट सभी का आंसर बताते हैं, आपको पूरा रट के जाना है। पहला प्रश्न का है, निम्नलिखित में से किस लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं? तो वह आपका हो जाएगा अवतल लेंस। अवतल लेंस को अभिसारी लेंस भी, अपसारी लेंस भी कहते हैं। ए राइट आंसर हो जाएगा। दो नंबर का है, एक प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है? तो सबको पता होगा कि पांच सतहों से घिरा होता है। डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न आपका तीन नंबर का है, जूल कुलाम जे जे बटे सी बराबर होता है, तो राइट आंसर इसका आपका ये हो जाएगा वोल्ट होता है, वोल्ट। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए चार नंबर। चार नंबर का है, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा जूल। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक जूल होता है, याद रखिएगा। आउट हो चुका है प्रश्न, सभी को हम टाइपिंग कर लिए हैं। चलिए पाँच नंबर का है, जो दहन कर उष्मा उत्पन्न करते हैं उन्हें कहा जाता है, तो वह आपका हो जाएगा ईंधन, ईंधन कहा जाता है। बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए छह नंबर प्रश्न करा है, किस दृष्टि दोष के निवारण के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा निकट दृष्टि दोष। याद रखिएगा सभी प्रश्न आउट हो चुका है, बस हम इसको टाइपिंग कर लिए हैं। सात नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि दूरदृष्टि दोष वाले मनुष्य के चश्मे में होता है, तो वह आपका होता है उत्तल लेंस होता है। चलिए बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न आपका सात हो गया, आठ नंबर। आठ नंबर का रहा है, लघु पट के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान, विद्युत धारा का मान तो वह हो जाएगा बहुत अधिक बढ़ जाता है। सी राइट आंसर हो जाएगा। याद कर लीजिए, आउट हो चुका है प्रश्न, बस हम सभी को टाइपिंग कर लिए क्योंकि ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर डालना डायरेक्ट थोड़ा रिस्क होता था, ठीक है ना, इसलिए रिस्क के कारण हम डायरेक्ट टाइपिंग कर लिए सभी प्रश्न को। नौ नंबर का है गोबर, गोबर गैस एक प्रकार की है, तो वह आपका हो जाएगा बायोगैस पर, ठीक ना, बायोगैस राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दस नंबर प्रश्न कर रहा है, केगा नाभिकीय विद्युत संयंत्र, संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा कर्नाटक, बी राइट आंसर हो जाएगा। याद कर लीजिए सभी प्रश्न को। ग्यारह नंबर का है, किसी वस्तु का आवर्धित प्रतिबिंब बनता है, तो राइट आंसर हो जाएगा अवतल दर्पण से, अवतल दर्पण से ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। बारह नंबर प्रश्न कह रहा है कि हजामत बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है, यानी कि दाढ़ी बनाने के लिए कौन सा दर्पण प्रयोग किया जाता है, तो आपका बी हो जाएगा अवतल दर्पण। हजामत के जगह दाढ़ी भी हो सकता है, तो यह याद रखना है, दाढ़ी बनाने के लिए सैलून में जो लगा रहता है अवतल दर्पण लगा रहता है। चलिए अगला प्रश्न तेरह नंबर कह रहा है निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग होता है, तो वह आपका हो जाएगा अवतल लेंस, अवतल लेंस का प्रयोग होता है निकट दृष्टि दोष में और उत्तल लेंस का प्रयोग होता है दूरदृष्टि दोष में। याद रखिएगा, दोनों का हम कंफ्यूजन दूर कर दिए। चौदह नंबर का है लेंस की क्षमता का सही मात्रक होता है, सबको पता होगा, डाइऑप्टर होता है, ये राइट आंसर हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर का है प्रकाश के कारणों के समूह को कहते हैं, तो वह हो जाएगा किरण पुंज कहते हैं, बी राइट आंसर हो जाएगा। पूरा घोल के पी जाइए, एक बजे से पहले आपको पूरा रट के चल जाना है। सोलह नंबर का है किसी माध्यम में छोटे छोटे कणों के निलंबन को कहा जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा कोलाइड कहा जाता है, ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न का रहा है कि फूलों में नर प्रजनन अंग होता है, तो वह होता है पुंकेसर, पुंकेसर में ए राइट आंसर हो जाएगा। अठारह नंबर प्रश्न का रहा है मनुष्य के आहार नाल में अवशेषी अंग है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा अपेंडिक्स। आपको प्रश्न और उत्तर पे ध्यान देना है डायरेक्ट, और किसी भी ऑप्शन पे ध्यान नहीं देना है। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न आपका उन्नीस नंबर का है, विद्युत धारा की प्रबलता का एसआई मात्रक है, तो राइट आंसर ये हो जाएगा एम्पियर। आप लोग SK knowledgeclass 2 जो होगा ग्रुप उसमें जुड़ जाइएगा और whatsapp channel में जुड़ जाइएगा। चलिए पीडीएफ हम सेंड कर देंगे। बीस नंबर का है विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को कहते हैं, तो राइट आंसर आपका जनित्र हो जाए हो जाएगा, ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इक्कीस नंबर का है निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच के कोण को कहते हैं, तो राइट आंसर आपका निर्गत कोण हो जाएगा, सी राइट आंसर हो जाएगा। याद कर लीजिए यही सब प्रश्न आएगा। बाईस नंबर का रहा है कि धारा मापने के यंत्र को कहते हैं, तो राइट आंसर ये हो जाएगा आमीटर, सेकेंड सिटिंग वाले। फिर से मैं कह रहा हूँ कि आपको पूरा रट के जाना है। चलिए तेईस नंबर का रहा है डायनमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है, तो राइट आंसर आपका आ, दोनों धाराएं, ठीक ना, यानी कि आपका दिष्ट धारा भी प्रत्यावर्ती धारा, इसलिए सी सी हो जाएगा दोनों धाराएं। याद रखिएगा वहाँ आपको ए और बी इस प्रकार रहेगा, ए और बी, ठीक ना, तो दोनों मार देना आपको। चलिए चौबीस नंबर का रहा है कि आवेश का मात्रक है, आवेश का मात्रक सबको पता होगा कूलाम होता है, ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए पच्चीस नंबर का रहा है कि नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है, नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है सौर ऊर्जा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, पूरा रट के जाइएगा, यही सेम टू सेम प्रश्न पूछा जाएगा साइंस में। चलिए छब्बीस नंबर का रहा है विद्युत बल्ब के फिलामेंट में किस तत्व का उपयोग होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा टंगस्टन, सबको पता होगा विद्युत बल्ब में टंगस्टन धातु लगा हुआ रहता है। चलिए अगला प्रश्न आपका सत्ताईस नंबर का रहा अभिनेत्र लेंस फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा पक्षांभी मांस, मांसपेशियों द्वारा। सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अट्ठाईस नंबर का अवक्षेपण अभिक्रिया से किस प्रकार का लवण प्राप्त होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ओविले, बी राइट आंसर हो जाएगा, याद कर लीजिए। चलिए उनतीस नंबर का है बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है, तो राइट आंसर हो जाएगा सोडियम हाइड्रोजन का हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक ना, बी राइट आंसर हो जाएगा बी। आप लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, फटाफट कर लीजिए, सबको सब्सक्राइब कर लीजिए। इकतीस नंबर का है अयस्क से धातु का निष्कर्षण तथा उसका परिष्करण और परिष्करण कर उपयोगी बनाने के क्रम को क्या कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा धातुकर्म, बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इकतीस नंबर का है साग सब्जियों को विघटित होकर कंपोस्ट बनाना बन कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? तो वह हो जाएगा ऊष्माक्षेपी, बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बत्तीस नंबर प्रश्न का रहा है कि निम्न में कौन एक, एक जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित होने वाला पदार्थ है? तो वह आपका हो जाएगा सूखे घास पत्ते, ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए तैंतीस नंबर प्रश्न, तैंतीस नंबर का रहा है कि मनुष्य में वृक्क संबंधित है, तो वह आपका हो जाएगा उत्सर्जन से, सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न चौंतीस नंबर का है निम्नलिखित में कौन विजातीय योग योगक योगक है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा plaster of Paris, D right answer हो जाएगा। चलिए पैंतीस नंबर का रहा है निम्नांकित में किस धातु को केरोसिन में डुबो डुबाकर रखते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा सोडियम, सबको पता होगा सोडियम को केरोसिन में डुबाकर रखते हैं। चलिए छत्तीस नंबर का रहा है सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह वियोजित वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड हाइड्रोक्साइड बनाता है, इस प्रक्रिया को कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा क्लोर क्षार अभिक्रिया, ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सैंतीस नंबर का है कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? तो यह सबको पता होगा कि आपका जो है ए हो जाएगा ब्रोमीन, ब्रोमीन, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका अड़तीस नंबर का है सीसा और टिन की मिश्र धातु को कहते हैं, तो वह आपका हो जाएगा सोल्डर, ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उनचालीस नंबर का है निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? तो सब सबको पता होगा, तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा लिथियम को चाकू से काटा जा सकता है। चालीस नंबर का है इथेन में कितने सहसंयोजक आबंध है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा दो, ये राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इकतालीस नंबर प्रश्न का आवर्त सारणी के प्रथम वर्ग के सदस्य है, तो आपका हो जाएगा बी क्षारीय ओ धातु। चलिए अगला प्रश्न बयालीस नंबर का है आवर्त सारणी के उदय स्तंभों को क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा वर्ग, ये राइट आंसर हो जाएगा उदग्र, उदग्र हो जाएगा, उदग्र स्तंभों को क्या कहा जाता है? तो वर्ग कहा जाता है। चलिए तैतालीस नंबर का सबसे कठोरतम तत्व कौन है? तो वह आपका हो जाएगा हीरा, बी राइट आंसर हो जाएगा, सबसे कठोर है। उसके बाद चौवालीस का है अक्रिय तत्व कौन है? तो अक्रिय तत्व आपका हो जाएगा helium, helium B right answer हो जाएगा। पैंतालीस नंबर का है आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों की वर्गी वर्गीकरण का आधार है, तो वह आपका हो जाएगा डी, डी हो जाएगा परमाणु संख्या, परमाणु संख्या डी राइट आंसर। छियालीस का है हीलियम कैसा तत्व है? हीलियम अक्रिय है, हीलियम अक्रिय गैस है। चलिए सैंतालीस नंबर का है कौन सा अधातु विद्युत का सुचालक होता है? तो सबको पता होगा वह ग्रेफाइट जो है सुचालक होता है, उस पर करंट आता है। चलिए अड़तालीस का रहा आधुनिक आवर्त सारणी में कितने वर्ग है? तो सबको पता होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी अठारह। देखिए आवर्त सारणी वर्ग जो है अठारह होते हैं और स्तंभ जो होते हैं वह सात होते हैं, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। उसके बाद उनचास नंबर देखिए प्रश्न कर रहा है कि उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है? तो वह सबको पता है कि उदासीन जल का जो है पीएच मान होता है सात के बराबर, सात के बराबर, सात से ऊपर रहेगा तो क्षारीय हो जाएगा, ठीक, सात से कम रहेगा तो अम्लीय हो जाएगा, ठीक ना, सबको पता होगा। चलिए पचास नंबर का रहा है कोशिका का पावर हाउस कहाँ कहा जाता है? तो वह आपका हो जाएगा ए माइटोकॉन्ड्रिया को, ए राइट आंसर हो जाएगा। तो पचास आप रट के जाइए, इससे बाहर आपका प्रश्न नहीं आएगा। एक बार में याद नहीं होता है तो फिर से याद कर लीजिए, क्योंकि यही हूबहू पूछा जाएगा।